वेल दोस्तो शुरुआत करते हैं जहां जाते हैं जलो फटाफट एक एक चीज का डिस्कुशन करते हैं एक एक चीज अच्छे से समझते हैं तो हमारा जो डिस्कुशन है वो था सम ड्यू यानि मुझे छे मैने बाद में जो रुपिया मिलने वाला है इसे ही हम लोग बोलते हैं सम ड्यू कितना है सम ड्यू सपोस करो एक हजार रुपिया है लेकिन आज के आज वो पैसा मुझे मिल जावे तो वो 900 रुपिया हो तो प्रेजेंट वर्थ 900 समझाना प्रेजेंट वर्थ यानि आज के आज पैसा मिल गया तो और टू डिस्काउंट यानि ब्याज 900 रुपिय के जगह अगर वो 900 रुपिया मुझे 900 रुपिय का माल अगर मैंने बेचा और उसका पैसा वो छे महने बाद में दे रहा है तो मै 1000 रुपिया ले रहा हूँ यानि ये 100 रुपिया मैं ब्याज के नाम पे ले रहा हूँ ये है true discount सही है गलत है बोलो रे है ना true discount यानि है क्या basically interest on present worth सही है गलत है बोलो सही है true discount is equals to present worth into number of year into rate of interest divided by 100 ठीक है अब ये बताने की ज़रुरत नहीं है कि sum due याने present worth plus true discount होता present worth तो जैसा का दैसा true discount याने interest on present worth याने present worth into number of year into rate of interest divided by 100 तो present worth अगर मैंने common ले लिया तो sum due का नया formula क्या बन रहा है बोलो रे 1 plus nr divided by 100 सही है गलत है बोलो सही है ना bankers discount is equals to interest on bankers discount याने क्या कर रहा है face value पे ब्याज ले रहा है interest on face value याने bankers discount is equals to face value into number of year into rate of interest divided by 100 सही है क्या बोलो ना ठीक है अच्छा banker discount याने bank वाले का ब्याज ये bank वाले का ब्याज सही माहिने में ब्याज रहता या इसके अंदर bank वाले का फाइदा भी included है इसके अंदर bank वाले का फाइदा भी included है है ना अच्छा bank वाला फाइदा कितना लेते रहता जो सही प्याज है true discount है उसके उपर का interest interest on true discount याने bank वाले का फाइदा याने banker game का formula क्या हो जाएगा interest on true discount याने याने true discount into number of year into rate of interest divided by 100 सही ये क्या बोलो ना ध्यान आ रहा है क्या क्रिश्ना हिरोडे कार्तिक मुलानी वेदान पाटिल बोलो याने banker gain याने true discount into number of year into rate of interest divided by 100 banker gain निकालने का ओर एक formula है हमारे पास में banker discount में से true discount माइनस कर दिया तो भी bank वाले का फाइदा निकल जाता बैंकर gain निकल जाता है है ना तो banker gain के दो formula है एक bankers discount माइनस true discount करो तो भी banker gain निकल जाएगा दूसरा true discount के उपर का interest ले लेंगे तो भी banker gain निकल जाएगा करनत डागा मोनिका ताई वेदान्त भुयार स्वयम अकरवाल सही बोल रहा हूं क्या मैं आवाज आरी है न मेरी अच्छा बीच में आवाज कट रहती ठीक है ना आज का lecture हमें adjust करना पड़ेगा कैसे भी करके ठीक है तो यह हम लोगोंने सारे के सारे फार्मूले discuss कर लिए ठीक है ना बूलो ना अरे हां या ना ठीक है अब हमने कल एक नई बात समझी कल याने previous lecture में एक नई बात समझी मुझे देखो मुझे 6 महने बाद में पैसा आने वाला है कितना 1000 रुपिया है ना तो मुझे जिसते भी रुपिया आने वाला था उसने मुझे बिल बना के दे दिया कब बनाया बिल एक जनवरी 2021 में date of drawing है बिल बनाने की date अरे आ रहा है क्या समझ मैं बूलो ना हाँ ठीक है छे महने के बाद का बिल बनाया एक जनवरी से याने 30 जून 2021 को बिल खतम हो जाएगा और पैसा मंगने की due date आ जाएगी एक जुलई 2021 यानि ये एक जुलई 2021 क्या हो गई नॉमिनल ड्यू डेट अरे भूलो ना हाँ या ना अच्छा निगोशेबल इंस्टूमेंट्स एक्ट क्या बोलता है ये due date आ गई तो इसी दिन पैसा मंगना पड़ेगा या तीन दिन ग्रेस पिरेड देना पड़ेगा तीन दिन का ग्रेस पिरेड देना पड़ेगा हाँ या ना अरे बोलो ना हाँ तीन दिन का ग्रेस पिरेड देना पड़ेगा तो ये तीन दिन का ग्रेस पिरेड याने ये चार साथ 2021 इसको क्या बोलते रहते हैं लोग लीगल ड्यू डेट स्वाई है गलत है बोलो रे रही है लीगल ड्यू डेट ये एकदम सही है अब यही सारे चीजों को डिसकस करते हैं है ना ये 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 सारा किस्सा है अब देखो एक जन्वरी को मैंने माल बेज दिया ता बिल मेरे हाथ में आ गया मुझे पैसों की कोई जरूरत नहीं थी लेकिन एक महीने बाद में है ना चार फर्वरी को मुझे अचानक पैसों की जरूरत पड़ी और मैंने ये बिल बैंकर के पास में डिसकाउंट कर लिया तो चार फर्वरी क्या हो जाएगा डेट आफ डिसकाउंटिंग सही है ना इसी दिन मुझे पैसे मि जाएगे क्या हजार रुपए पूरे मिलेंगे या कम मिलेंगे बैंक वाला पूरे हजार रुपए देंगा मुझे या ब्याज खाके देगा ब्याज खाके कम देगा सही बात है न तो यह discounted value यानि के cash value मेरे हाथ में देगा सही है गलत है बोलो रहे सही है 100 टका सही है है न अच्छा period of discounting कहां से कहां का माना जाएगा bank वाला ब्याज कहां से लेगा जिस दिन मुझे पैसा दिया cash value दिया महां से लेके तो legal due date तक का ब्याज वो खुद रखने वाला है banker सही है गलत है बोलो रहे श्रिया जैन कनक दागा वेदान भुयार श्रितेश देश्मूक बोलो ना हां या ना सही है खीक है अब आज इसी के उपर थोड़ा सा discussion करेंगे ये जो कुछ देखा हमने इसी के उपर discussion करेंगे मुझे बताओ हमारे कितने problem हो चुके है अरे बोलो ना तीन problem हो चुके है second exercise के याने चौथा problem हमको देखना है ठीक है ना example number 4 page number 11 exercise 1.2 सही है गलते सही है अब देखते हैं क्या बोला हुआ है समझ लेते हैं to discount on to discount on some is three by eight of sum due ये जो true discount है question में दिया हुआ है three by eight of sum due है कोई दिकाट? अरे बोलो ना आवाज आ रही है क्या मेरी हाँ true discount is equal to three by eight of sum due question में बोला हुआ है rate of interest दिया हुआ है question में 12% per annum का हाँ या ना बोलो रे ठीक है और हमें बोला हुआ है period of bill निकालने का है कुछ भी दिया हुआ नहीं है और period of bill निकालने के लिए बोला हुआ है ठीक है कोई बात नहीं देखते है हम लोग कैसा कर सकते क्या कर सकते अब आप ही मुझे बताओ sum due का फार्मूला क्या है present worth plus true discount सही है गलत है अब बोलो ना हाँ या ना आज क्या हो गया कोई बात नहीं कर रहा मिर से क्या हो गया आप लोगों को जवाब नहीं दे रहे दर्शन माहुरकर, मुहित पालिवाल, निकिता करसाडे, सुमित मूर्डिया क्या प्रॉब्लम है सब समझ में तो आ रहा है ना आप लोगों को हाँ तो sum due is equals to present worth plus true discount ठीक है अब हम यहाँ पे true discount तो हमको दिया हुआ है तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ sum due is equals to present worth true discount के जगह में 3 by 8 of sum due लिख सकता हूँ क्या हाँ या ना अरे बोलो ना चीक है याने sum due minus 3 by 8 of sum due is equals to present worth तो ही है गलत है बोलो है ना तो 8 sum due minus 3 sum due upon 8 is equals to present worth याने therefore मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्या present worth is equals to 5 by 8 of sum due अब बोलो ना हां या ना अच्छा इसको हम नाम दे देते हैं वन का काम पड़े गाई हमको ठीक है सारे लोग ध्यान देना पूरा concentration रखना बहुत अंगार चीज़ डिसकस कर रहे ठीक है अब आप ही मुझे बताओ present worth का याने present worth is equals to 5 by 8 of sum due आ गया present worth के उपर से और अपने पास में कोई फार्मूला है क्या present worth के उपर से एक फार्मूला है हमारे पास में true discount is equals to क्या रहे true discount का फार्मूला बताओ ना present worth इन्टू नंबर आप इयर इन्टू रेट आप इंट्रेस दिवाइड बाई हंड्रेड अरे हां या ना बोलो ना है ना question अंगार है तब question है सोचना पड़ेगा आपको देखो मेरे पास में सिर्फ इतना दिया हुआ है question ने कि two discount three by eight of sum due है rate of interest 12% का है number of years निकालने का है ठीक है अब मुझे यह पता था कि sum due निकालने का है अब sum due निकाला तो इसके अंदर आ तो गया लेकिन sum due present worth के form में निकला अब जब present worth के form में निकला तो मेरे धिमाग में और एक खिचेड़ी पक गई की present worth के ऊपर से और एक फार्मॉला है मेरे पास में true discount का तो true discount is equal to present worth into number of year into rate of interest divided by 100 चीक है अब यहाँ पे मैं true discount की value दाल रहा हूँ true discount की value कितनी है बताओ question में दिया हुआ है 3 by 8 of sum due हाँ या ना present worth अभी हमने निकाला 5 by 8 of sum due अरे बोलो ना present worth is equal to 5 by 8 of sum due है की नहीं है हाँ number of year मुझे निकालने का है rate of interest हमको question में दिया हुआ है 12% का चीक है divided by 100 जो जो cancel हो सकता उसको cancel कर दो है ना तो therefore ultimately 3 into 100 is equals to 12 पंच साथ 60 into n ये 0 ये 0 खतम या 3 एक तीन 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 दोनी साहा बे एक बे बे पंच दाहा याने therefore n की value कितनी आ जाएगी पाच हाँ या ना है ना find the period of bill इसका मतलब बिल का पिरेड कितना है पाच साल का है है ना तो मैं n काई में दिया वा रहता हम काई में अज्यूम करते रहते हैं n हमेचा पर एनम में सही है ना हाँ सर आपने बूला था आज अंगाल डिसकुशन करने का है तो बिलकुल अंगाल डिसकुशन ही तो शुरू है तो therefore अब आप ही बताओ क्या बढ़बढ कर रहा था मैं therefore पिरेड ओफ बिल इस वायू यह और स्वई है गलत है बोल रहे है ना अच्छा क्वेच्चन ताने टॉफ है यह इतने जल्दी ध्यान में नहीं आता क्यों ध्यान में नहीं आता क्योंकि दो फार्मो लेक के बेसिस पे जब तक ये question एक बार खुद स्वाल नहीं करो तब तक ये exam में आने में दिक्कत जाती है मैं क्या बड़बड कर रहा हूं समझ में आ रहा है कि आपको आँ चलो मित्रो तो ये हम लोगों ने खतम कर लिया ये कुन से फोर्थ नंबर का question था अच्छा question है ये इस तरह के question जब तक एक बार स्वाल नहीं करते तब तक नहीं आते हैं अब आगे आने वाले इस exercise के सारे ही question बहुत जबरदस्त है Example number 5 20 copies of book 20 copies of book can be purchased for for certain sum table at the end of six months and 21 copies for same same sum in ready cash question क्या है बताओ मुझे question में ऐसा बोला हुआ है कि अगर मैं कोई book purchase करू तो अगर मैं cash में पैसा दू 20 कोपी का तो मुझे वो कितने कोपी मिलने वाले 21 copies मिलने वाले है है ना और अगर मैं cash में पैसा नहीं दू है ना कुछ महीनों के बाद में दू 6 महीनों के बाद में दू तो उतने ही पैसों में मुझे 20 कोपी मिलेंगे समझा की नहीं समझा question बोलो रे सारे लोग बोलो ना अरे आप लोगों को पता है न मेरे साथ में discussion करना पड़ता हाँ अरे लक्षात आलो की नहीं आलो मनस्वी तरवया दिशात आई कार्तिक जैन निधी राय अरे बोलो ना खतरना खत्री अनूज निमकर समझला चलो ठीक है आगे बढ़ते है क्या बुला हुआ है तो इसमें है ना मैं आगे बढ़ते है ये आपकी आवाज थोड़ी कमारी तो मैंने आवाज बढ़ा दिया यहां पे अब find rate of interest हमको जो निकालने के लिए बुला हुआ है वो बुला हुआ है rate of interest अच्छा को ठरी है ना आयूश सोनार भुबी का सोनी सारे लोगों को complete concentration लगेगा कोई लिखेगा नहीं बात में लिखेगा मैं समय दे दूँगा आपको देखो बात ऐसी है कि suppose suppose cost of one book one book एक book की cost x है मान के चलते है कि एक book की cost x है तो आप ही मुझे बताओ ये कितने book ले रहे है हम लोग अगर हम 20 copy purchase करते है है ना 20 copies of book can be purchased तो देखो cost of 20 books 20 books की cost 20 x हो जाएगी और cost of 21 books 21 books की cost 21 x हो जाएगी सही है गलत है बोलो तो है ना है जाएगी अगर मेरा बोलना हैं कि अगर मैं छे महने बाद में पैशा देने वाला हूँ 21 बूक अगर मुझे खरीदना है और मैं अगर 6 मैने बाद में पैसा देने वाला हूँ, तो मुझे कितना रुपिया देना पड़ेगा, 21 एक्स देना पड़ेगा हाँ या ना, सारे लोग बोलो ना, अतरवबायती, तानिया, शादी, हर्चा, राठी, अनुजा माने कर, मैं अगर 21 बूक खरीद रहा हूँ, और पैसा 6 मैने बाद में दे रहा हूँ, तो 21 एक्स देना पड़ेगा क्या, हाँ या ना, है ना, याने क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ, सम ड्यू, सम ड्यू, इसी कोस्टू, 21 एक्स, ये महिने बाद में मुझे 21 एक्स देना पड़ेगा हाँ या ना, अरे बोलो ना, आज क्या हो गया, आज जवाब नहीं दे रहा है आप मुझे, मजा नहीं आ रहा मिरको पड़ाने में, हाँ, चलो, ठीक है, वापस से क्वेशन देखते हैं, वापस से क्वेशन देखते हैं, कोई बात नहीं, आप मुझे बताओ, क्वेशन में बोला हुआ है, अगर मैं 20 बूक परचेस कर रहा हूँ, ठीक है, और मैं 20 बूक परचेस कर रहा हूँ, और अब देखो बीज बुक पर्चेस कर रहा हूँ पैसा छे मैने बाद में दे रहा हूँ उसका फॉर सर्टन समकुझ उतनों भी छे मैने बाद में दूगा लेकिन अगर उसी बुक की 21 कोपी अगर मैं पर्चेस करता हूँ है ना तो मुझे जो पैसा देना पड़ेगा अगर मैं आज के आज पैसा देता हूँ तो मुझे सिफ 20 कोपी का ही पैसा देना पड़ेगा देखो question में बोला हूँ है कि अगर मैं पैसा 21 बुक पर्चेस कर रहा हूँ और अगर मैं 6 मैंने बाद में पैसा दे रहा हूँ, तो मेरे को पूरे 21 बुक का पैसा देना पड़ेगा, और पैसा अगर मैं आज के आज दे रहा हूँ, और 21 कोफी पर्चेस कर रहा हूँ, तो पैसा मुझे 20 बुक का ही देना पड़ेगा, समझा की नहीं समझा, है ना, तो अब इसके उपर मैंने अज्यूम किया कि suppose cost of one book x है है ना मुझे पैसा जो 6 मैंने बात में देना पड़ता वो x देना पड़ता ये मान लिया तो 20 book की cost 20x हो जाएगी हाँ या ना 21 books की cost 21x हो जाएगी हाँ या ना question ने क्या बोला हुआ है question ने बोला हुआ है कि अगर आप 6 मैंने बाद में पैसा दे रहे हो और 21 book purchase कर रहे हो तो आपको पैसा 21x देना पड़ेगा हाँ या ना याने जो 6 मैने बाद में मैं पैसा दे रहा हूँ 21x क्या ये sum due है हाँ या ना लेकिन अगर लेकिन अगर यही पैसा मैं आज के आज दे दू 6 मैने के बाद में नहीं तू आज के आज दे दू तो मेरे को 21 book के लिए पैसा कितना देना पड़ेगा 20 book का देना पड़ेगा है ना तो 20 book हाँ ये मेरी present वाद हुई क्या फिर हाँ या ना ठीक है हाँ अब question में मुझे given दिया हुआ है क्या given दिया है पिरेड कितना दिया हुआ है 6 मैने का अब आप बताओ पिरेड हम year में लेते रहते कि month में लेते रहते है ना एन को मैं one by two year लिख दू हाँ या ना बोलो ना हाँ अब मुझे आप लोग बताए you just tell me आपी लोग मुझे बताए क्या आ जाएगा हमारा formula sum due is equals to present worth प्लस true discount सही है गलत है अब मुझे true discount का formula बताए true discount का formula क्या है present worth into number of year into rate of interest divided by hundred अरे बोलो ना हाँ या ना अब present worth है मेरा 20x number of year है मेरा 1 by 2 rate of interest मुझे निकालने का है divided by hundred ये हो गया मेरा true discount ठीक है अब मैं इसके अंदर equation 1 के अंदर सारे value दालताओ equation 1 implies बताओ equation 1 में sum due है sum due already हमको दिया हुआ है 21x है क्या sum due हाँ या ना present worth 20x है क्या present worth की value 20x है क्या हाँ या ना true discount अभी हमने निकाला कितना है true discount 20x plus 1 by 2 into rate of interest divided by sumber अरे बोलो ना ये equation ध्यान में आया क्या कैसे लिकाला मैंने कुछ नी इस equation में सारे value दाले sum due 21x है है ना present worth अभी हम लोगों ने देखा present worth 20x है और true discount याने ये अभी हमने निकाला था 20x plus 1 by 2 into rate of interest divided by 100 अरे बोलो ना हा या ना हर्शा रठी तीशा काकर्ड सानी का सुने दिव्यकोष्टी कहां पे 20x यहां पे यहां पे अच्छा यह इंटू यह मैंने गलती से लिखती है प्लस के जगए इंटू चीए यही बोल रहे था आप लोग हां बिल्कुल सही बोला आपने एकदम सही बोला अब बताओ 21x minus 21 20x याने x यह 2 से डिवाइड कर दिया तो यहां 10 आ गया यह 0 और यह 0 कैंसल याने अल्टिमेटली कितना आ जाएगा यह x इंटू आर डिवाइड बाई 10 अरे सही है क्या बोलो ना है ना अब यह x और यह x कैंसल देरफोर आर इस इकोस टू 10 परसेंट हमको रेट आप इंट्रेस निकालने के लिए बोला हुआ था रेट आप इंट्रेस कितना हो गया 10 परसे अरे बोलो ना therefore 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 rate of interest is 3% per annum फीक है यह हो गया हमारा question मैं एक बार repeat कर देता हूप पूरा question tough है hard है है ना तो ऐसे question जब तक हम एक बार solve नहीं करते हमको नहीं आते रहते हैं ऐसे कुछ question रहते ही है ठीक है मैं एक बार question को repeat करता हूँ question ऐसा था अगर मैं 20 book खरीता हूँ तो मुझे 20x रुपीज देना पड़ता है छे महीने बाद में अगर मैं 21 books खरीता हूँ तो मुझे 6 महीने बाद में 21x रुपीज देना पड़ता है लेकिन अगर मैं आज के आज पैसा दू 21 books का 21 books का तो है ना तो मुझे 20 books के cost में ही 21 books मिल जाएगी कहने का मतलब 21 books अगर का पैसा मैं आज के आज ही दे दू 6 मैने बाद में नहीं दू तो मुझे 20 books का पैसा देना पड़ेगा है ना इसका मतलब ये हो गया कि अगर मैं पैसा 6 मैने बाद में देता हूँ तो मुझे 21x देना पड़ेगा है ना एक book की cost x पकड़ के चलो तो 6 मैने बाद में अगर पैसा दू तो 21x देना पड़ेगा और आज के आज पैसा दे दू तो 20x देना पड़ेगा है ना 6 मैने बाद का पैसा याने sum due और आज के आज पैसा दे दिया याने प्रेजेंट वर्थ हाँ या ना बोलो रहे है ना अब पिरेड जो है वो छे मैने का है हमने इयर्स में convert करके उसको half year कर दिया फार्मूला हमको पता है क्या है फार्मूला sum due is equal to present worth plus true discount वही है गलत है वही है है ना अब इसमें values डाल दिये हमने पहले तो true discount निकाल लिया true discount का formula को बहुत बता है बहुत अच्छे से पता है true discount क्या है साहिल शिर्वाते बता बेटा क्या है true discount true discount का मतलब क्या होते रहता interest on present worth true discount का मतलब होते रहता है interest on present worth तो हमने present worth into number of year into rate of interest divided by 100 ये निकाल लिया interest on present worth ये ही हो गया हमारा true discount सही है गलत है बोलो रहे सही है है ना तो अब ये true discount ये formula में values रख लिया अब इस formula में हमारे पास में present sum due भी दिया हुआ है present worth भी दिया हुआ है और true discount भी हमने निकाल लिया सारे values दाल दिये इसमें और इसको solve कर लिया तो बराबर rate of interest निकल गया तानिया शादी चाहूल पठारे दीशा काकड होशी कोटक समझा क्या रे बोलो ना तो चलो लिखो फटा फट चलो मित्रो आगे discuss करते है अगला question देखते है example number 6 यह छटवे number का example यह number ही अंगार है एकदम है ना यह number में ताकद ही अलग है है ना अरे बोलो ना अच्छा ध्यान देना find find true discount banker discount and banker gain और यह बाप रे देखो कितनी सारी चीजे बोला हुआ है true discount find out करने का है उसके बाद में banker discount find out करने का है उसके बाद में banker gain भी find out करने का है कुछ याद आ रहा है क्या रहे banker discount का पार्मूला बताओ banker discount का आए के उपर निकालते रहते जल्दी जल्दी बोलो face value हाँ banker discount का मतलब रहता है interest on face value अरे हर्च लाधिया क्लास में है की नहीं है हर्च लाधिया भूमी का सोनी हर्च लाधिया नहीं है शायद क्लास में है ना चलो banker discount याने interest on face value सही है गलत है बोलो रहे तो फार्मूला क्या है banker discount का face value into number of year into rate of interest divided by hundred हाँ ये एक फार्मूला अब उसके बाद में true discount का फार्मूला बताइए I am viscer low true discount का फार्मूला क्या है interest on present worth बराबर ये तो एक फार्मूला है true discount का क्या true discount का और एक फार्मूला है ऐसा banker discount minus banker gain क्या इससे भी true discount निकलता है हाँ इससे भी निकलता है है ना अब मैंने तो ये question ये फार्मूले ऐसे ही लिखे मैंने जस्ट अपने ऐसी एक recall करने के लिए अब question पढ़ते हैं find true discount banker discount banker gain on bill अब रुपीज 4,240 अब आपी बताओ रे 4,240 रुपय का बिल है face value कितनी हो गई बिल की sum due बोलो चाहे face value बोलो 4,240 due 6 month hence याने n की value 6 month याने 6 divided by 12 याने 1 by 2 year अरे हाँ या ना बोलो ना है ना rate of interest 9% है ना per annum चलो इतनी बाते दिया हुआ है हमें अब आप मुझे बताओ banker discount कैसे ये true discount का बाद में देखते है ये जो चीज मैंने लिखा इसको भी मिटा देता हूँ ये सिब recall के लिए मिरको कामकास से भी ये फार्मूला है अभी अब banker discount कैसे निकाल सकेंगे बताओ मुझे पेस वैल्यू है क्या आपके पास में 4,240 उर्पे की है number of year 1 by 2 rate of interest 9% divided by शंबर ठीक है 1 0 खतम 1 0 खतम हाँ अब बताओ कितना आ रहा है इसका आंसर ही बताओ banker discount का आंसर कितना आ रहा है अरे बोलो ना banker discount का आंसर कितना आ रहा है 190 पॉइंट अरे लवकर बोला ना मैं कर लू क्या calculation मैं इच कर लेता हूँ अरे बस इतना ही है चलो चीक है 190.8 सही है गलत है यह एकदम सही है इसको मैंने लिख लिया equation number one अब आप मुझे बताओ banker discount का ओर एक फार्मूला हमको मालूम है कुन सा फार्मूला मालूम है banker discount is equal to true discount plus banker gain हा ना तो अब मुझे true discount भी मालूम नहीं है banker gain भी मालूम नहीं है ओके तो आता तुमी समला सांगा कस कराई सो मेरको दोनों चीजे नहीं मालूम तो फिर मैं सबसे पहले banker gain का फार्मूला बताओ रे banker gain का एक और फार्मूला मालूम है हमको बताओ तो interest on true discount yes interest on true discount तो क्या है formula true discount into number of year into rate of interest divided by hundred हाँ जब मैं बोल रहा हूँ न तो शान्त हो जाया करो था कि सारे बाकी लोगों को आवाज जानी चीए बराबर समझ में आना चीए है ना तो banker gain का फार्मूला interest on true discount है साही है गलत है बोलो साही है है ना याने हाँ मैंने जान बुच के दूसरा वाला फार्मूला लिया मैं जान बुच के true discount लाना चाहता था किसी और फार्मूले के बहाने हैं ना banker gain के मेरे पास में दो फार्मूले है एक है banker gain का फार्मूला banker discount minus true discount और दूसरा फार्मूला है interest on true discount साही है गलत है बोलो ना साही है हाँ अब banker gain easy goes to true discount तो मुझे पता नहीं है number of year हमको question में दिया है half year है rate of interest हमको question में दिया हुआ है 9% का चीक है divided by sumber है ना तो यह आग्या banker gain अब मुझे आप लोग बताए you just tell me इसको मैं बोल दे रहा हूँ equation number 2 अब आपको कुछ वो याद आ रहा है क्या कि banker discount का ओर एक पार्मुला banker discount is equals to true discount plus banker gain अरे बोलो ना हा या ना है ना अब आप ही बताओ true discount तो मुझे मालूम ही नहीं है कितना है banker discount मुझे मालूम है 190.8 banker gain मैंने अभी निकाला true discount into 1 by 2 into 9 divided by 100 बताओ इससे मुझे true discount की value मिल सकती है क्या हा या ना हाँ ये सब सोच समझ के किया मैंने मेरे already दिमाग में आ गया था कि मुझे एक variable में convert करना है करके पहले मैंने banker discount निकाल सकते थे उसको निकाल लिया banker discount निकालने के बाद फिर banker gain को true discount में convert किया और banker discount को भी true discount में convert किया पूरा question true discount में आ गया एक ही variable आ गया अब answer आ जाएगा ठीक है ये आ गया 100 true discount plus 4.5 true discount whole divided by 100 समझा क्या अरे बोलो ना समझा क्या cross multiplication किया मैंने और कुछ भी नहीं किया 100 true discount plus चलो हम हमारे question में वापस से आ जाते हैं दिखो हम लोग कैसा solve कर रहे थे इसको मैं recall करा दू आपको थोड़ा सा तो बात ऐसी है original अगर मैं question देखता हूँ तो मुझे true discount bankers discount banker game तीनों चीज़े निकालने की है जो values यह है वो banker discount तो उससे मैं आसानी से निकाल सकता हूँ ठीक है इसके बाद में मुझे problem ऐसा है कि true discount निकालना है तो वा एक ही फार्मूला है मेरे पास में कुन सा एक तो present worth का है लेकिन question present worth पे dependent नहीं है अभी है ना तो present worth का formula मेरे लिए काम का नहीं है true discount का तो दूसरा formula मेरे पास में true discount का कुन सा है banker discount minus banker gain एक ही फार्मूला बचता है अरे समझ में आ रहा है न ठीक है तो अब true discount और banker gain दोनों एक दूसरे से related रहते और दोनों की value मेरे पास में दियावा नहीं है ऐसे वक मेरे पास में एक ही option रहता एक तो पूरे question को banker gain में convert करो या तो पूरे question को true discount में convert करो ठीक है तो मैंने पूरे question को true discount में convert किया banker gain का formula हमको मालूम है interest on true discount तो true discount into number of year into rate of interest divided by hundred ठीक है अब banker gain का ये तो हमारे पास में formula था अब banker discount का हमको और एक formula मालूम है banker discount is equals to true discount plus bankers gain ठीक है यहाँ पे हमने ये जो banker gain की value true discount के form में निकाला था वो दाल दिया automatically पूरा question true discount में ही convert हो गया समझा की नहीं समझा बोलो रहे हैं है ना थोड़ा भारी जा रहा होगा अब multiplication करते हैं तो 190.8 into sumber is equals to 104.5 into true discount therefore true discount is equals to 190.8 into sumber divided by 104.5 बताव true discount कितना है अरे बोलो ना कितना आ रहा है true discount कितना वह वन वन ये टी टू पॉइंट है फिप्ती एट इस आंसर उत्तर यही है हमारा आंसर तो अब मैं आखरी में अ लिग देता हूर नहीं पूरा नहीं बैंकर नहीं नहीं बैंकर नहीं आए लिक्टियृएं या हाँ तो आप मुझे बता ओरे benker गेन का फार्मुला क्या죠 माइनस पूंट सुन्रू ड्सकाउंट सबस्रय है गलत है जा स्य पीकिल तिक ऊंसर बताओ true discount निकालाता 182.58 बताओ banker gain कितना निकल जाएगा बताओ answer बताओ अरे बोलो ना सारे लोग आवाज आ रही है क्या मेरी 190.8 यह आगया 8.22 8.22 आया हाँ या ना है ना तो अब आखरी में लिख लेता हूँ therefore bankers discount is of rupees banker का discount कितने का है रहे 190.8 banker discount के बाद में true discount is of rupees 182.58 and bankers gain is of rupees 8.22 किसा खतम समझा कि नहीं समझा सारे लोग बोलो पुर्वा कोठारी वेदान पाटील स्नेह मंचानी पुनित अरोरा है ना थोड़ा सा भारी question है हाँ चिक है तो यहीं पे आज की class फतम करते है टाटा बाटा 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 सी यू